हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल आज आप लोग थम्बिल देखके और टाइटल देखके पता ही चल गया है कि आज कौन सा टॉपिक में मैं वीडियो लेके आई हूँ आज मैं दिखाऊंगी कि अपना चैनल का नाम लेके सब्सकर्ग बटन कैसे बनाया जाता है कुछ इस तरीका से आपSky अगर दिखाऊंगी कि सब्सकर्चाइब बटन कैसे बनता है तो आप लोग देखने के बाद कॉमेंट करके बताएगा अगर कुछ समझ नहीं आया होगा तो आप लोग पमेंट में बता दीजिएगा तो चलिए वीडियो की तरह मैं आ गई हूँ मेरा मोबाइल स्क्रीन में मैंने काइन नास्टर पहले से डाउनलोड किया हुआ है आप डाउनलोड कर लिजेगा प्ले स्टोर में अविलेबल है 16.9 में आपको क्लिक करना है फिर create पे क्लिक करके done कर देना है फिर आपको कूछ इस तरह के इंटरफेस कुलेगा फिर media में क्लिक करके आप जो वीडियो डाउनलोड किये है उसको आपको लाना है तो मैं चलिए लाती हूँ मैंने ला दिया है आपको एक बाद चेक कर लेना है चेक करने के बाद आप लोग लेयर पे क्लिक करेंगे layer पे click करने के बाद जो photo आप लोग डाउनलोड करके रखे है जो अपना photo है आपको लाना है यहाँ पर लाने के बाद इसको भी घीच के बारा कर देना है length तक जितना दूर इसका length है वीडियो का उतना दूरी आप लोगों को रखना है click करने के बाद आपको जाना है crop option में crop option में जाने कर मार्क्स में enable कर देना है enable करने के बाद मैं round वाला shape use की हूँ आप लोग भी use कर सकते हैं आपको जो पसंद है इसको मैं छोटा कर लूँगी छोटा करके इसको अपना हिसाब से आप इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं आप अपना हिसाब से इसको लगा लीजिएगा मैं इसको अच्छी तरीका से सेट कर ली हूँ फिर आप लोगों को photo में किलिक करके in animation में किलिक करके slide up में किलिक करना होगा देख सकते हैं नीचे सूपर जा रहा है फिर मैं इसका point थोड़ा सा बढ़ा दूँगी बढ़ा देने के बाद आपको फिर से out animation में जाके इसको slide down करना है slide down करने के बाद इसका point मैं थोड़ा सा और बढ़ा दूँगी तो दिखने में अच्छा लगेगा मैं एक बढ़ प्ले करके दिखाती हूँ देख सकते कितना अच्छा लग रहा है आपको अगर नाम लिखना है तब layer पर किलिक करके text पर किलिक करने के बाद आपका जो channel का नाम है आप लोग लिख के दे सकते हैं मेरा जो channel का नाम है मैं लिख लेती हूँ मैं नाम लिखने के बाद उके पर किलिक करूँगी फिर इसका size थोड़ा सा बढ़ा कर लूँगी बढ़ा कर लेने के बाद मैं front में जाके इसका front change करूँगी आप लोग जो front पसंद है आप लोग दे सकते हैं मुझे ये सब से नीचे वाला front पसंद है तो मैं इसको दे दूँगी मैं इसको चूज करने के बाद फिर color पर किलिक करके मैं इसका color change कर दूँगी आप लोग जो color है पसंद है आप लोग दे सकते हैं तो मैं यहाँ पर yellow color दूँगी yellow color देने के बाद मैं जगा पर set कर लेना है और मैं इसको थोड़ा बड़ा कर लूँगी आप लोग भी छोटा बड़ा कर सकते अपने हिसाब से सेट करने के बाद आपको सबसे नीचे टेक्स्ट पे किलिक करने के बाद आपको उसका लेंट बड़ा कर लेना है मैं थोड़ा बड़ा लेती हूँ फिर आपको नीचे टेक्स पर क्लिक करने के बाद इन एनिमेशन में जाना होगा इन एनिमेशन में जाने के बाद उसको भी स्लाइड आप करना होगा फिर इसका पॉइंट में थोरा सा बरा दूंगी फिर आपको आउट एनिमेशन में जाके स्लाइड डाउन कर देना है और इ फिर मैं टेक्स्ट को थोड़ा सुन्दर बनाने के लिए इसमें आउटलाइन दूंगी, आप लोग अपना हिसाब से दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं, मैं थोड़ा इसका कलर रेट रखूंगी, फिर मैं इसका आउटलाइन थोड़ा सा बढ़ा के, सेवन तक, सिक्स त लेती हूँ, मेरा चली है सेट हो चुका है, मैं आपको एक बड़ प्ले करके दिखाती हूँ, इस वीडियो का आपको सेव कर लेना है, तो राइट साइट में क्लिक करके, आपको फूल एजडी में इसको एक्सपोर्ट कर लेना है, तो चली में कर लेती हूँ, आपको सेव इस वीडियो पर क्लिक करके इसको एक्सपोर्ट कर लेना है I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक सबस्क्राइब जरूर कर दिजिएगा और जो चैनल पर नए है तो प्लीज सबस्क्राइब कीजिएगा और प्लिस मुझे सपोर्ट करते रही है तो चलिए बाई बाई